आधरनी किसान वाईयों नमस्कार एन पंजाब सुगरमिल में आपका बहुत-बहुत हार्दिक स्वागत अफिनंदन आईए हम दिखाते हैं आपको दन्ना परजाती 15-0-27 यह क्या है जो पांच फिट साड़े-चार फिट वाला मेथड है वो तो ही आप लगाते हैं आप इधर आ जाईए और यह एक लाइन रिंग-पिट विधी जो है जिनको आप जो है रिंग-पिट विधी कहते हैं गढ़्धा खोद करके जना लगा जाता है जो वह रिंग- लाइन आप लगा कि देखिए 20-22 दिसंबर के आसपास यह गण्ना लगा हुआ था इनका रिंग-पिट विधी से 15-27 है और गण्ना खेर काफी अच्छा है 22 तेशपुरी का गण्ना इनका हो गया है और इस विधी से गण्ने में मोटाई भी इनकी अच्छी आई है यह आप 15 गण्ने एक गढ़े में करीब करीब इनका 15 गण्ना है और खेर करने की मोटाई इसमें ठीक आई है यह देखिए आप लोग जो है और इसमें जो फर्ट्लाइजर से जो खाद है वो गढ़े में ही दिया गया था क्यों इसमें थोड़ा गोबर की सड़ी हुई गोबर की खा जो भी है मतलव इसी में गढ़े में ही डाला गया था और इसका रिजल्ट अच्छा दिख रहा है पैदाबार इसकी इल्ड अच्छी है एक लाइन इसको ट्राल कराया था इस साल जो है इंग पिट डिगर से गढ़े लगा करके लगा जाएगा और यह दिखिए यह गन्ना ह यह प्लाट है पूरा आपका यह 22 दिसंबर को यह गन्ना लगा था मोटाइस इसकी अच्छी आई है वो इसे पिट डिगर से यह गढ़ा नहीं बनाया गया है यह गढ़ा जो है ट्राइल के तोर पे हाथ से ही बनाया गया था और हाथ से ही बना करके ट्राइल के तोर पे मिल लगवाया था ये राजू हडाओ जी का है लाट जो है गवोटा इसके ठीक आई है ये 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 हमको लगता है कि 22 गन्ना है सर दो प्र दो प्रगना हो गई क्यों है कि दो कि लोगा कूछ जाई किलो का गन्ना है और ये गढ़े में 15 गन्य किसी में 16 गन्य किसी में जैसे देखिए इसमें 20 गन्य करीब होंगे 23 गन्य इसमें 23 है तो ऐसे जो है ये लगा हुआ है ये एक लाइन जो है जिसान भाईयों ये नई नई तक्नीक से गन्ना लगाने के लिए अच्छा पैदावार लेने के लिए बैग्यानिक खेती करने के लिए नई तक्नीक नई जानकरी प्राप्त करने के लिए आप सभी लोगों को बहुत-बहुत ध्यानिवाद और आपका बहुत-बहुत स्वागत किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या हो गन्ये से जुड़ी कोई डीजीज हो, इंसेक्ट हो आपके खेत में किसी भी प्रकार की अबने अर्मेल्टीज दिखती हो गन्ये के पैदावार को कैसे बढ़ाएं, क्या करें, समय समय पे क्या करना है उसके लिए जैसे भी जरूरत हो आप हमको फोन करिए और हम आपको तुरंत आपके खेत पे उपलब्ध मिलेंगे और आपके साथ मिल करके कैसे ज़्यादा पैदावार लिया जाए इस चीजों पे कारी करेंगे ठीक है, आपको धन्यवाद, नमस्कार